Hello everyone and once again welcome to Umar Taskir YouTube channel myself Umar Taskir guys Google Ads course के इस particular वीडियो में हम लोग बात करने वाले about out stream ads हम लोग समझने वाले हैं कि आखिर ये out stream ads क्या होते हैं और ये किस तरीके से काम करते हैं guys एक चीज़ मैं आपको इस टार्टिंग में ही क्लियर कर दूँ कि out stream ads या जो out stream type of campaigns होते हैं ads होते हैं ये basically हमारे YouTube के platform के उपर नहीं चलते हैं देखो नाम से ही पता चल रहा है जो हमारे skippable in stream ads थे जो हमारे non-skippable in stream ads थे जो हमारे discovery ads थे वो YouTube के platform के उपर चलते थे बट क्योंकि हमें पता है कि अगर हम Google ads के थूर अड़टाइस करें which means that तो जो Google की partner websites हैं उनके उपर भी हम लोग अपने ads को run कर सकते हैं किस टाइप से वीडियो ads को हम लोग Google की partner websites के उपर run करेंगे और इसी लिए इसका नाम रखा गया है एक और चीज में स्टार्टिंग में क्लियर कर देता हूं तो यह केवल मोबाइल के उपर ही रिखते हैं और बाकि जो settings में changes हैं बाकि क्या unique चीज़ें हैं आउट्स्ट्रीम ads में आपको तब समझ में आए कि जब हम लोग campaign की setting करने जाएंगे और campaign create करने जाएंगे तो शुरू करते हैं और देखते हैं हम लोग किस तरीके से हम लोग एक आउट्स्ट्रीम campaign set कर सकते हैं तो सबसे पहले मैं यहाँ पर आ जाता हूं प्लस के उपर new campaign पर हमें जाना है और जो यह हमारा आउट्स्रीम campaign होते हैं उनको यूज करते हैं इनका परपस sales leads या website traffic नहीं होता है तो जो यहाँ पर हमें गोल्स दिखते हैं अगर मैं किसी के उपर क्लिक भी करूं लेट से मैं website traffic क्लिक करता हूं और उसके बाद मैं वीडियो campaign को यूज करना चाहता हूं website traffic लाने के लिए यूजी यहां पर मुझे केवल drive conversion को option दिख रहा है यहां पर मुझे आउट्स्रीम को option नहीं दिख रहा है इसी तरीके से देखो आप promotion में तो वैसे ही हमें जो है video campaign को option नहीं दिखता है leads अगर हम लाना चाहते हैं तो भी देखो यहां पर drive conversion केवल हमें दिख रहा है sales अगर तो जो हम वे पिक करेंगे that is actually video ad तो यहां पर अगर आप जाओगे तो you will see different types of sub campaigns जिनको use करके बिसिकली आप जो है अपने यह वाला objective अचीव कर सकते हैं तो यहां पर अगर आप देखें तो आपको out stream ads का option दिखता है तो यहां पर अगर आप select करेंगे तो आप out stream campaign उनको create कर सकेंगे वही पर guys अगर हम create a campaign without a goal guidance भी करें और यहां से अगर हम लोग video campaign create करने की बात करें तो इस particular case में तो आप जानते हो क्यूंकि हम लोग ने कोई goal ही नहीं select किया तो वो सारे options हमें दे देगा तो यहां से भी हम लोग out stream जो campaign है हमारा वो setup कर सकते हैं अब हम लोग इसको setup करते हैं और एक-एक setting को discuss करते हैं किस तरहीं settings अलग है तो मैं continue करूंगा अब आपको clarity हो गए कि अगर हमें out stream campaigns use करने हैं तो हम तभी use करेंगे हमारा purpose cable awareness का हो हम यहां से यह चीज़ नहीं achieve कर सक होते हैं वह मिलेगी तो जैसे मैंने भी आपको starting में बताया कि जो out stream type of video campaigns होते हैं इनको हम लोग यूज करते हैं brand awareness के point of view से तो अगर हम brand awareness के point of view से यूज करें तो वहां पर जो बिडिंग श्राडिजी जनरली यूज होती है वह CPM-based ही होती होती हम यहां conversion तो चाहां नहीं और यहां पर यह आपको बता रहा है कि यह सारे options आपको नहीं मिलेंगे budget and campaign की start and date है that you can select according to your requirement location and languages भी आप अपनी requirement के हिसाफ से आपने project के हिसाफ से आप से आप सेलेक कर सकते हैं किन locations में हो किन languages में आपको दिखाना है किन languages की websites के उपर आप दिखाना चाहते है then you have this ad group option जिन websites के उपर जो content है उसको अगर आप topic wise define करना चाहें कि आप उन website के उपर दिखाना चाहते है जिन websites का content है वो book and literature related हो you can select this thing तो यह actually depend करता है कि आपका project क्या है आप क्या achieve करना चाहते हैं आपका जो website है वो किस बारे में है या आपका वीडियो जो है न वो किस बारे में है और CPM जो है यहाँ पर आप देखने है वीडियो आपको बीडियो मिल रही है तो आप यहाँ पर एक minimum bit से start कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर हमारे पास creator add दिख रहा है तो actually जो add है यह वाला अब यह ना तो video discovery add होगा ना तो यह skippable add होगा तो यह add का जो format है वो भी दूसर तरीके का होगा तो preview में आप देखेंगे दूसरे तरीके से दिखेगा तो let's say मैं अगर यहाँ से कोई अपना वीडियो पिक करता हो देखो वीडियो तो हमें पिक करना ही वड़ेगा क्योंकि यह video add है तो let's say मैं यहाँ पर एक मुझे video दिखा मैं इसको पिक कर लेता हूँ अब देख सकते हो आप यहाँ पर example of outstream ads on google video partners यह आपको दिख रहा है यहाँ पर न देखो केवल यह कहाँ पर दिखेगा गूगल के जो video partners होंगे उन्हीं के उपर दिखेगा और यहाँ पर अगर आपको वीडियो पार्टनर्स on the display network YouTube not available क्योंकि हमें पता है कि outstream ads YouTube के उपर email अगर आप उसी को यूज करना चाहते हैं वो कर सकते हैं आप यहाँ पर जो आपकी headline है जैसे मैं learn digital marketing लिखना चाहता हूं तो मैं वो लिख सकता हूं यहाँ पर learn digital marketing in Hindi राइट यहाँ पर मैं लिख सकता हूं learn from industry experts in India agency styled training of digital marketing राइट तो यह आपके उपर है कि यहाँ पर आप जो description है या जो headline हो किस तरह किसे लिखना चाहते हैं call to action बटन आपको यहाँ पर मिलेगा ठीक है तो यहाँ से आप call to action बटन जो भी आप चाहें वो call to action बटन आप यहाँ यूज कर सकते हैं it should be relevant to your website ठीक है कि आप किस landing page के उपर ले कर जाना चाहरे है या website कि किस page के उपर आप ले कर जाना चाहरे है उस page के उपर जो content है और यहाँ जो आपका call to action बटन होगा वो आपस में relevant होने चाहिए तो यहाँ पर हमारे पास option होता है हम call to action बटन जो है वो नेम जो है जो भी लिखना चाहरे हो लिख सकने समय यहां लिख देता हूं एक बार के लिए के एवल अप्लाएन आउ राइट मैं लिख देता हूं यहाँ पर apply now तो आप देखोगे यहाँ पर apply now हमें दिख रहा है logo you can select यहाँ पर जो आपको gray option दिख रहा है you will see the logo तो here is our logo now ठीक है और जो भी आपका यहाँ पर https के साथ जो भी आपका final URL है वह आप यहाँ पर select कर लेंगे URL के option से tracking point of view से हैं अगर आप इनको use करने चाहें कर सकते हैं otherwise आप इनको ignore कर सकते हैं you will just give it a name and then you will create your campaign तो guys इस तरीके से आप अपने outstream ads को create कर सकते हैं but guys जब भी हम लोग कोई भी campaign बनाने चाहें देखो केवल इसलिए हमें campaign नहीं बना देना है कि अच्छा out stream मुझे बहुत खीक लग रहा है हम चला के देखते हैं कि यह perform करेगा या नहीं करेगा this is not the way to run any campaign हमें actually पहले पता होना चाहिए कि outstream campaigns जो है वो किस लिए है तो यहाँ पर यह बात clear है कि outstream campaign है वो basically awareness के लिए तो अगर आपका purpose awareness का नहीं है फिर आप outstream campaign मत रन करें अगर आप actually चाहते हो कि website के उपर जादा जादा traffic है then outstream campaign is not for you right उसके पीछे का जो reason हो भी मैं बताता हूं देखो आपके ads होंगे वो कहां दिखेंगे वो दूसरी website पर दिखेंगे उन website के उपर कुछ content होगा और actually यूजर होता है या जो उस website के उपर आया हुआ होता है वो उस content को consume करने आया होता है तो वो उस content को पढ़ रहा होता है ठीक है बीच में आपका ad भी side में दिख जाता है यू ज़रूरी नहीं कि user उस ad के उपर क्लिक करें भाले कितना ही relevant क्यों ना क्योंकि उस वक्त यूजर का उस page पर होना इस for कि वो उस content को consume करना जो उस webpage के उपर है ना कि वो आपके ad को देखने आया तो अगर वो ad बहुत जादा interesting भी है उसके बाद भी या बहुत जादा relevant भी है कि मतलब मुझे यहां से लग रहा है कि मुझे बहुत जादा clicks नहीं मिलेंगी उस particular conditions पर हमें हमारी जो headlines होती है हमारी जो descriptions होते हमारे जो call to action buttons होते हैं उनके उपर बहुत ध्यान से चीज़े करनी पड़ते हैं क्योंकि हम अगर वहां पर थोड़े से change करेंगे तो हमारे जो clicks है उनके आने के chances जो है वो बढ़ जाएंगे तो दोस्तों ये छोटी-छोटी से चीज़ें जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए और रखना पड़ेगा भी अगर हमें इस टाइप के ads जो हैं उनको effectively run करना आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आयोगा दोस्तों वीडिय में नहीं शेयर किया तो शेयर करें ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं मिलते हैं नेक्स वीडियो में तिल देन गुड़ बाए